दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन के बाद आज स्क्रूटनी का काम चल रहा है। नामांकन पत्रों की जांच हो रही है। अगले तीन दिन में यानी कि 16 तारीख तक नामांकन वापसी होंगे और 16 तारीख की शाम को कैंडिडेट्स को उनके सिंबल मिल जाएंगे, चुनाव निशान। जो राजनीतिक दलों के प्रत्याशी हैं उनके तो निशान फिक्स हैं, लेकिन जो इंडिपेंडेंट हैं उनको क्या मिलेगा ये तय होगा 16 तारीख की शाम को। लेकिन इस सब के बीच में जो राजनीतिक लोगों में चर्चाएं हैं, खासकर आप कहीं चले जाएं, क्योंकि चुनाव है तो बातें चुनावी हैं, चुनाव के अंदर आप कहीं चले जाएं, चौपाल पर चले जाएं, नाई की दुकान पर चले जाएं, पान की दुकान पर चले जाएं, चाय की दुकान पर चले जाएं, गली के नुक्कड़ पर हों, हर जगह चर्चा एक होगी कि कौन बन रहा है। हर जगह आपको एक चर्चा मिलेगी कि किसकी हवा चल रही है, किसकी हवा निकल रही है, यानी कि कौन जीत सकता है और किसकी हवा टाइट है। तो अलग अलग विधानसभा क्षेत्र वाइज हम भी आपको बताने का प्रयास करेंगे कि कहाँ क्या हो रहा है, कहाँ कांटे की फाइट है, कहाँ किसकी हवा टाइट है। तो इस श्रृंखला में मैं आपसे बात करने चला हूँ इस वीडियो में Prithla Vidhan sabha को लेकर। हरियाणा की एक महत्वपूर्ण और प्रमुख विधानसभा सीट पृथला, एक ऐसी विधानसभा सीट जिसमें कोई शहर नहीं है, पूरी तरह से ग्रामीण रूरल बेस्ड विधानसभा सीट है। Prithla Vidhan sabha जो हमेशा नए कीर्तिमान स्थापित करती है, हमेशा इतिहास रचती है, जहां पर आज तक कोई भी नेता दोबारा विधायक नहीं बना। तीन नेता वहां से विधायक बन चुके हैं, कोई भी नेता वहां पर दोबारा विधायक नहीं बना। हर चुनाव के अंदर नए नेता का नंबर लगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ के तीन खांटी नेता हैं। Raghuvir singh tewatia इस चुनाव में कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, लगातार चौथी बार कैंडिडेट हैं। टेकचंद शर्मा इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं। 2019 का चुनाव लड़ा नहीं था, 2009 और 14 में हाथी की सवारी की थी, इस समय कमल के निशान पर हैं। nayan pal rawat लगातार चौथी बार चुनाव में है। 2009, 14, 19 तीन चुनाव, 2009 और 14 का चुनाव उनका भारतीय जनता पार्टी से था, 2019 का चुनाव निर्दलीय था और इस चुनाव में भी निर्दलीय हैं। तो ये तो तीन खांटी नेता हैं। इसके अलावा इस चुनाव के अंदर अब की बार और कौन कैंडिडेट हैं आपसे विस्तार से बात करूंगा। आपको पहली नज़र में अगर बता दूं तो Prithla Vidhan sabha क्षेत्र के अंदर जो दो प्रमुख प्रत्याशी हैं प्रमुख राजनीतिक दलों के, बीजेपी और कांग्रेस, तो इन दोनों कैंडिडेट्स में मान करके आप ये चल लें कि तलवार की धार का ये चुनाव है, जहां किसी का माइक्रो मैनेजमेंट ढीला हुआ नहीं कि चुनाव हाथ से फिसला नहीं। Raghuvir singh tewatia कांग्रेस के कैंडिडेट हैं और टेकचंद शर्मा भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं।
लोग कह रहे हैं कि इन दो प्रत्याशियों में मुख्य मुकाबला है, लेकिन इग्नोर nayan pal rawat और deepak dagar को भी नहीं किया जा सकता। अगर मैं आपको चुनाव में बता दूं कि पहले इन दोनों प्रत्याशियों की बात कर लें, raghuvir singh tewatia और टेकचंद शर्मा, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी, जो मैंने आपको बताया कि अगर जिसका माइक्रो मैनेजमेंट ढीला हो गया तो उसके हाथ से चुनाव निकल जाएगा। इस चुनाव के अंदर बड़ी प्रमुख बात यह है कि जाति, धर्म और इसके साथ साथ पॉलिटिकल पार्टियों के बागी, इन पर यह चुनाव टिका हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के बागी कैंडिडेट के रूप में हैं deepak dagar, और अगर मैं भाजपा का ही बागी मान लूं, क्योंकि हर चुनाव में हमेशा वो बीजेपी को मां कहते रहे हैं nayan pal rawat, तो मैं उनको मान सकते हैं। और जो दूसरी बात आ जाती है चुनाव के अंदर, खासकर जो हिंदू मुस्लिम और जाट नॉन जाट का जो चुनाव बनाया जा रहा है हर चुनाव को, अगर उस लिहाज से भी देखें तो फिर nayan pal rawat का चुनाव लड़ना, अगर आप ये कहें कि भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट की सेहत के लिए कहीं ना कहीं हानिकारक है या कहीं ना कहीं उनको झटका दे सकता है। दूसरे कैंडिडेट deepak dagar हैं। अगर मैं deepak dagar का कहूं तो कैंडिडेट तो वो भी भारतीय जनता पार्टी के बागी हैं, लेकिन deepak dagar के चुनाव लड़ने से किसका फायदा किसका नुकसान, इसका अवलोकन बड़ी गंभीरता से हो रहा है। nayan pal rawat राजपूत समाज से आते हैं और राजपूत समाज भारतीय जनता पार्टी का वोटर माना जाता है। पिछले चुनाव के अंदर भी राजपूत समाज के कैंडिडेट थे दोनों 2019 के चुनाव में, nayan pal rawat भी और सोनपाल छोकर बीजेपी से कैंडिडेट थे, नैनपाल निर्दलीय थे। लेकिन राजपूत समाज ने जो अपना समर्थन दिया था वो अपना सारा समर्थन दिया था राजपूत समाज ने nayan pal rawat को। हालांकि nayan pal rawat बड़े अंतर से चुनाव जीते थे, क्योंकि उस समय भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट कमजोर पड़ गए थे, जमानत भी नहीं बचा पाए थे। अब अगर इस चुनाव की आपसे बात करते चलें तो जो मैंने आपको बताया कि nayan pal rawat अगर कैंडिडेट हैं तो उसका जो राजनीतिक गणितज्ञ हैं, जो राजनीति की गणना करते हैं, उनकी समझ कहती है कि इसका नुकसान टेकचंद शर्मा को भारतीय जनता पार्टी को हो सकता है। और अगर deepak dagar की बात करें तो deepak dagar भारतीय जनता पार्टी के कैडर बेस कार्यकर्ता थे। कृष्णपाल गुर्जर उनको अपना हनुमान कहते थे। हालांकि राजनीति के अंदर अब हनुमान कैसे बनाए जाते हैं इसकी आप कल्पना ही कर सकते हैं, क्योंकि हनुमान और राम का एक जो करेक्टर है, एक जो चरित्र है, वो रामचरितमानस और रामायण से जुड़ा हुआ है। राम बने बिना हनुमान नहीं हो सकते और जब तक राम नहीं होंगे तो फिर हनुमान कहाँ से आएंगे। खैर, नेता लोग कहा करते हैं, चाहे वो मनोहर लाल हों, चाहे वो कृष्णपाल हों, और चाहे तमाम नेता कहते हैं कि ये मेरा हनुमान है, पता नहीं वो कल्पना कैसे की जाती है या वो परिभाषित कैसे करते हैं। deepak dagar जो कद काठी से भी जो है उनका हनुमान का करेक्टर वैसे कहा जा सकता है उन्हें। deepak dagar एक कैडर बेस कार्यकर्ता है भारतीय जनता पार्टी की, मैंने आपको बताया। स्वभाव के उनको ये मान सकते हो आप कि ज़्यादा लाग लपेट भी नहीं है, बड़े सीधे सीधे बात कह देते हैं। कल मैं उनका एक वीडियो सुन रहा था जो उन्होंने अपने Facebook पेज पर लगाया हुआ था।
deepak dagar नामांकन करने गए थे और नामांकन के दौरान raghuvir singh tewatia वहां उन्हें मिल गए। raghuvir singh tewatia के उन्होंने चरण स्पर्श कर लिए तो बात उड़ पड़ी कि deepak dagar क्या चुनाव में बैठ गए हैं। अब बात की जाती है कि आखिर इस प्रकार की बातें चलाई क्यों जाती हैं। अगर कोई इस बात को चलाता है तो इसका मतलब ये माना जाएगा कि उनको कहीं खतरा है उससे। तो क्या deepak dagar raghuvir singh tewatia के लिए कोई खतरा है? जाट समाज से आते हैं और अगर वो भारतीय जनता पार्टी के कैडर बेस वर्कर को अपनी तरफ लेंगे तो फिर क्या वो टेकचंद के लिए खतरा है? इन दोनों इन कैंडिडेट्स के बीच में और जो प्रत्याशी हैं, सुरेंद्र वशिष्ठ बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट हैं, ब्राह्मण समाज से आते हैं, पिछला चुनाव भी लड़े थे 2019 का, भले ही वोट तो केवल 8000 ही ले पाए थे, लेकिन चर्चाओं में खूब रहे थे। और चर्चाएं ये कहती है कि पिछले चुनाव में उन्होंने टेकचंद शर्मा को बहुजन समाज पार्टी का कैंडिडेट नहीं बनने दिया था। हालांकि टेकचंद शर्मा कहते हैं कि उन्होंने बलिदान किया था, त्याग था 2019 का, लेकिन राजनीतिक लोग ये भी कहा करते हैं। खैर, सुरेंद्र वशिष्ठ इस बार भी बहुजन समाज पार्टी से हैं। अगर मैं अगले कैंडिडेट की बात करूं तो गिरिराज जटोला, गिरिराज पंघाल उनका नाम है, जटोला गांव के सरपंच हैं, वो आज़ाद समाज पार्टी और जेजेपी गठबंधन से कैंडिडेट हो गए हैं। गिरिराज जटोला भी जाट समाज से हैं। मैं आपको ये जरूर बता दूं कि जो दोनों प्रमुख कैंडिडेट रहे, टेकचंद शर्मा और raghuvir singh tewatia, ये नजर रखते रहे कि कौन सी बिरादरी का कैंडिडेट उतारा जाए जिससे डेंट लगे सामने वाले कैंडिडेट को, और इसलिए आज चर्चाएं हैं। नाम kaushal tatarpur का भी आएगा, वो भी ब्राह्मण समाज से हैं, वो आम, आम आदमी पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं। अब ये इतने सारे कैंडिडेट हैं, इसके बाद हालांकि कुछ और लोग भी हैं, तो इसके अंदर कौन किसका कितना नुकसान करेगा। और इसलिए मैंने आपसे कहा कि ये चुनाव तलवार की धार का चुनाव है पृथला का, और इसलिए मैंने आपसे कहा कि माइक्रो मैनेजमेंट में जो नेता इन दोनों में से खासकर raghuvir singh tewatia और टेकचंद शर्मा, जो अपने माइक्रो मैनेजमेंट को, अपने बूथ स्तरीय प्रबंधन को और अपने कार्यकर्ताओं को साध नहीं पाएगा, मैनेजमेंट में पिछड़ जाएगा, तो वो, वो फिर चुनाव उसके हाथ से निकल जाएगा। वैसे अगर आपसे हम पूछें, क्योंकि अभी चुनाव चलना है, अभी आज चुनाव का अगर माने तो पहला दिन भी शुरू नहीं हुआ। चुनाव पहला दिन शुरू होगा जिस दिन नामांकन पत्र वापसी का समय निकल जाएगा, कौन-कौन कैंडिडेट मैदान में बैठेंगे, क्योंकि दबाव, उलार, झुकाव, प्रेशर ये सब भी अभी चलेगा। कोई कैंडिडेट वापसी ले सकते हैं, किन्हीं के फार्म वापस होंगे, इस पर भी नजर रहेगी। और 16 तारीख के बाद कौन सी दिशा में चुनाव चलना शुरू होगा, इस पर भी नजर होगी। लेकिन प्रथम दृष्टया यानी कि पहली नजर में जो चुनाव दिखाई पड़ रहा है पृथला का, आप उसे मान करके चलें कि टेकचंद शर्मा यानी कि बीजेपी और raghuvir singh tewatia यानी कि कांग्रेस, इन दोनों के बीच कांटे की धार का चुनाव है और इस कांटे की तलवार की धार को और पैना कर सकते हैं nayan pal rawat और deepak dagar. आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।